नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है सरकारी ग्यानफोरियों में दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं वीडियो की पुनर परिक्षा को लेकर जो सरकार की तयारियां हैं उनके बारे में आपको मैं अवगत करा दूँ दोस्तो देखिए वीडियो और ये एक्जाम इस परिक्षा को लेकर सरकार की बहुत किरकिरी हुई थी जब ये परिक्षा रद्ध हुई थी और इस परिक्षा में बड़े सर पर घपला हुआ था और ये बात बिल्कुल साफ हो चुकी थी कि 1953 सीट में करीब 1365 के आसपास सीटें बिकी हुई थी यानि कि 1365 सीट उपर गलत छात्रों ने पैसे दे कर सेलेक्षन ले रखा था तो अब जो है सरकार इस एक्जाम को दोबारा करवा रही है और इस बार सरकार की जो तैयारी है न भईया वो बिल्कुल युद्धिस्थर पर है जब सरकार पैट 2022 में 38 लाक छात्रों का एक्जाम बिल्कुल आराम से बिना नकल के करवा सकती है तो 14 लाक छात्रों का एक्जाम भी यूपिटर पलसी और शाशन बहुत आराम से ढंग से इमानदारी से करवा सकता है देखे सरकार चाहे तो सब कुछ पॉसिबल है ठीक है और अगर किसी भी एक्जाम में घपला होता है तो उसमें धील सरकार की होती है और सरकार यगर चाहे तो 14 लाक या एक करोड बच्चे भी हो तब भी उस एक्जाम को ढंग से करवा सकती है बिना एक सिंगल नकल के देख कि भईया इस बार जो है पूरा ढंग से इस एक्जाम को यूपिटर पले सी और साशन कराएंगे और यहां साफ साफ लेका है कि देखिए यहां तक की सामान्य घड़ी कलाई घड़ी भी परिक्छा में आप नहीं ले जा पाऊगे कलाई घड़ी बाली पैंडल कडा पहन कर पेस रिकगनिशन से उपस्तिती देखी जाएगे हैना अब यह है परिक्छा 24 जून को चार पाविम होगी और आपको बता दें इसमें देखिए प्राइवेट एजंसी को सोपी के जिम्मेदारी आयोग ने एक प्राइवेट एजंसी को विशेज जिम्मेदारी सोपी है देने जाते है ना तो वहाँ पर मॉबाइल फोन जमा करने की बैग जमा करने की सही सुविदा नहीं होती लेकिन इस बार जो है क्या है कि मॉबाइल समेत अन्य पूरा सामान जमा करने की जिम्मेदारी जो वो एजंसी के ऊपर ही होगी यह परिक्छा प्रदेश के सभी सत्र मंदल मुख्यालय वाले शहरों में सहित 20 जिलों में जो है आयुजुत कराई जाएगी ठीक है और इस परिक्षा में जो है 1 by 2 की negative marking भी है यानि कि 50% की negative है जो अपने आप में बहुत जवरजस्त है और इसको लेकर भी आज training चलेगी जो exam कराएंगे teacher उनकी ठीक है और बात कर लेंगे दोस्तों road wage बसों को लेकर तयारी क्या है कि road wage कर्मी चात्रों की संख्या का आकलन करके control room भेजेंगे और 24 घंटे पूछताच केंद्र, canteen और दुकाने खुली रहेंगी यानि कि जहाँ जहाँ जिन जिन जिलों में ये परिक्षा है वहाँ 62 अदे हो, कुछ भी सुविदा हो वहाँ 24 घंटे ओपन रहेगी चाहाँ केंटीन हो, दुकाने हो परिक्षा duty करने वाले करमचारी तैनात रहेंगे 62 अदे पर परिक्षा desk flex help line number जारी होगा भीड बढ़ने पर ततकाल बसे संचालित होंगी ठीक है, तो देखे सरकार पूरा प्रियास अपनी तरफ से कर रही है फिर भी अगर कोई थोड़ा बहुत उपर नीचे होता है वो देखने वाली बात होगी क्या होता है बागी सरकार अपनी तरफ से पूरा प्रियास इस भरती को एक्जाम को डंग से कराने के लिए कर रही है, जिससे कि छात्रों को जरा भी दिक्कत इसमें एक्जाम में ना हो ठीक है दोस्तो, और बागी तैयारी आप इकेस चल रही है, आपके तैयारी कितनी कंप्लेट हो चुकी है, अब केवल दोस दिन का समय शेश है, वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं दोस्तो यही न्यूस थी, और किसी भरती को लेकर दुजानकरी मुझे मिलेगी, आपको सबसे पहले दे दी जाएगी बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तो जैंज है भारत